निमस्का विद्यार्थी मीत्रों आप सब मज़े में होंगे। मैं पारोल सेलर हिंडी क्लास में आपका स्वागत करती हूं। विद्यार्थी मीत्रों आज हम कक्षा पांच में विशय हिंडी पात चार सोच अपनी अपनी का अभ्याश करेंगे। विद्यार्थी मीत्रों पात चार सोच अपनी अपनी एक चित्र पात है। इस पात को हम चित्र के मात्यम से समझेंगे। यह पात बहुती मनबावक है तो चलो विद्यार्थी मेत्रों हम सब यह चित्र को देखते हैं और उसे समझते हैं तो चलो विद्यार्थी मेत्रों स्क्रीन पर आपको एक सुन्दर ड्रश्य दिखाई दे रहा है यह ड्रश्य गाउं का है देखूं, डूर पर्वत के पीछे से सुरज डादा निकल रहे है सुब हो गई है सुरज निकल तेही पक्षी अपने अपने गोशलो से निकल कर आकाश में उड़ रहे है गोशला यानी गुजराती मालो सुरज निकलने पर पक्षी डाना चुगने के लिए निकल पड़े है आपको गिन्ना है कि कितने पक्षी आकाश में उड़ रहे है गाउं बहुत छोता है इसमें थोड़े गर दिखाई डे रहे है आपको गिन्ना है कि कितने घर दिखाई डे रहे है चलो हम किन्ते हैं एक, दो, तीन, चार और पाच घर के पीछे मंदीर दिखाई डे रहा है मंदीर के उपर क्या है? मुझे तो तजा दिखाई डे रही है वैसे तो गाउं में कहीं सारे पेड है लेकिन सबसे बड़ा पेड नार्य लिका है आप स्क्रीन पर देख सकते हो रास्ते में एक किसान जाता हुआ डिखाई डे रहा है इसके हाथों में एक बड़ाशा डंडा है किसान के पीछे कौन डिखाई डे रहा है? मुझे तो एक कुट्टा डिखाई डे रहा है देखो यह चरवाहा है चरवाहा यानी बेर बकडियों को चराने वाला चरवाहे के हाथ में एक बड़ी लकडी दिखाई दे रही है बेर बकडियों को लेकर चारा चाराने के लिए निकल पड़ा है विद्यर्थे मेत्रों रास्ते के नजदीक आपको क्या दिखाई दे रहा है देखो द्यान से देखो मुझे तो एक बगीचा दिखाई दे रहा है बगीचे में आपको कोन दिखाई दे रहा है बगीचे में डोल लड़किया और एक लड़का दिखाई दे रहा है आप स्क्रीन पर देख सकते हो बगीचे में रंग बे रंगी टिटल या दिखाई दे रही है आप जैसे छोटे बच्चे बगीचे में रंग बे रंगी टिटल्यों को पकरने के लिए उसके पीछे भाग रहे है आपको टिटल्या पसन है? टिटली यानी? टिटली ने गुजराती मा पतंग्यों कहवाई विट्यार्थी मेत्रों सुब का सूर्य, परवत, पशुपक्सी, गर, मंदीर, पेड, आडी के कारण ड्रश्य, बड़ा, मनभावन लगता है ड्रश्य में सुब होते ही सब अपने-अपने काम के लिए निकल पड़े है मित्रों, आपने सुब सूरज को निकलते हुए देखा है अपने चीडियों को डाना चुक्ते हुए देखा है सोचो, अपने टिकली को फूल पर बैठे हुए देखा है सोचो, सोचो और बताओ विद्याठी मित्रों, चलो, अब हम एक और प्रवुती करते है विद्याठी मित्रों, स्क्रीन पर आपको एक चित्र दिखाई दे रहा है ध्याण से दिखो चित्रको इस चित्र में आपको क्या दिखाई दे रहा है चित्र में कौन-कौन है? गर के पीछे क्या है? पेड के नजडिक क्या है? यह द्रश्य सुबका है कि सामका आपको देखना है? और देखकर आपको अपनी नोटबूक में चार से पाँच वाक्य लिखने होंगे. ओके? विद्याठी मित्रों आसा करती हूं कि आपको यह चित्रपाद अच्छी तरह से समझ में आ गया होंगा. विद्याठी मित्रों यह चित्रपाद को आप दो तीम बार देखेंगे, समझेंगे, इसके बाद आपको प्रश्नक के उत्तर तैयार करने होंगे. फिर मिलेंगे धन्य झालवाई